Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे famous English playwright William Shakespeare की एक फेमस प्ले के बारे में जिसका नाम है The Merchant of Venice. ये प्ले एक सिक्सटीन सेंचुरी प्ले है, इसे सिक्सटीन सेंचुरी में लिखा गया था। ये एक शेक्सपियरियन कॉमेडी है और ये फाइव एक्ट प्ले है, यानी इस प्ले को फाइव एक्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसे 1605 में पहली बार परफॉर्म किया गया था और इसे शेक्सपियर की one of the most famous plays में से एक माना जाता है। फ्रेंड्स, William Shakespeare का जन्म हुआ था 26 अप्रैल 1564 में और उनकी डेथ हुई थी 23 अप्रैल 1616 में। वो एक एलिजाबेथन पोएट, ड्रामेटिस्ट, एसेइस्ट और एक्टर थे। उन्होंने अपनी पूरी लाइफ टाइम में 37 प्लेज और 154 सॉनेट्स लिखे हैं और आज भी उनके सभी वर्क्स उतने ही पॉपुलर और उतने ही फ्रेश हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टोरी पर आते हैं। फ्रेंड्स, इस प्ले को स्टार्ट करने से पहले हम इसके मेन कैरेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। इस प्ले के मेन कैरेक्टर का नाम है Antonio, जो कि एक merchant है, वेनिस शहर में रहता है और इसी के ऊपर इस प्ले का टाइटल दिया गया है The Merchant of Venice. इसका एक फ्रेंड है जिसका नाम है बसैनियो। ये इसका बहुत ही क्लोज फ्रेंड है और ये एक लड़की से प्यार करता है। इस लड़की का नाम है पोर्शिया, जो कि एक बहुत ही रिच वुमेन है और इसके लिए बहुत सारे सूटर्स हैं, लेकिन ये भी बसैनियो को पसंद करती है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट कैरेक्टर है Shylock का, जो कि एक ज्यू है, यानी एक यहूदी है और साथ ही वो एक moneylender है। इसकी एक बेटी है जिसका नाम है जेसिका, जो कि आगे चलकर एक शादी करती है एक क्रिश्चियन मैन से जिसका नाम है लॉरेंजो। तो फ्रेंड्स, ये हमारे मेन कैरेक्टर्स हैं और ये पूरी स्टोरी इन्हीं के अराउंड घूमती है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब स्टोरी पर आते हैं। इस स्टोरी की शुरुआत होती है बसैनियो से, जो कि वेनिस शहर का एक यंग मैन है और वो पोर्शिया से शादी करना चाहता है। पोर्शिया एक ब्यूटीफुल और रिच वुमेन है जिससे शादी करने के लिए कई सूटर्स हैं। तो अगर बसैनियो को पोर्शिया से शादी करनी है तो उसके पास भी अच्छे पैसे होने चाहिए, उसे भी पोर्शिया के लेवल का होना चाहिए और इसीलिए उसे थ्री थाउजेंड ड्यूकेट्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ताकि वो पोर्शिया से शादी कर सके। अब बसैनियो के पास इतने पैसे हैं तो नहीं, तो वो अपने फ्रेंड Antonio के पास जाता है।
Antonio Venice शहर में एक बहुत ही वेल्दी merchant है और Antonio से जा कर के बसैनियो पैसे मांगता है, ये कहकर कि तुम मुझे पैसे दे दो, मुझे उससे शादी करनी है। लेकिन Antonio के पास अभी इतने पैसे नहीं हैं। वो एग्री कर जाता है उसे पैसे देने के लिए, लेकिन उसके पास अभी इतने पैसे नहीं हैं क्योंकि जो उसके शिप्स हैं वो अभी तक समुद्र में ही हैं। फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया कि Antonio एक merchant है और अपना व्यापार ये समुद्र के रास्ते करता है। तो इसके जो पानी के जहाज़ हैं वो अभी तक सामान लेकर वापस नहीं आए हैं और इसलिए अभी इसके पास इतने पैसे नहीं हैं। तो Antonio कहता है कि मेरे पास अभी इतने पैसे नहीं हैं, मैं तुम्हें दे नहीं सकता, मेरे जहाज़ नहीं लौटे हैं। तुम एक काम करो, तुम किसी moneylender से कुछ पैसे ले लो अभी के लिए, और जब मेरे ये जहाज़ लौट कर आएंगे तो मैं तुम्हारा कर्ज चुका दूंगा। तुम जो पैसे लोगे मैं उसे दे दूंगा। तुम जाओ अपना moneylender से, किसी moneylender से पैसे ले लो, मेरे नाम पर लेना, और मैं उसे पैसे दे दूंगा। तो बसैनियो क्या करता है, वो एक ज्यूइश moneylender के पास जाता है जिसका नाम है Shylock, और उससे कहता है कि मुझे थ्री थाउजेंड डुकेट्स चाहिए लोन पे, और जो पैसे हैं वो मेरा फ्रेंड Antonio देगा। अब फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ चीज़ें नोट करने वाली हैं। पहली बात तो ये कि Shylock जो है वो एक ज्यूइश है। फ्रेंड्स, उस समय में जब ये प्ले लिखा गया था तो क्रिश्चियन धर्म में पैसे उधार में देना या पैसे किसी से वापस लेना, ये जो मनी लेंडिंग का बिजनेस था ये गलत माना जाता था, एक सिन माना जाता था, क्योंकि ये एक तरह से कहा जाता था कि ग्रीड को बढ़ावा देता था। इसलिए क्रिश्चियंस इस मनी लेंडिंग बिजनेस के खिलाफ थे। और ये मनी लेंडिंग का काम कौन करता था, तो सिर्फ ज्यूइश पीपल, यानी जो यहूदी थे वो। अब जैसे ही Antonio को पता चलता है कि बसैनियो ने एक ज्यूइश moneylender से पैसे उधार लिए हैं, उसे बड़ा गुस्सा चढ़ जाता है और वो Shylock से आके लड़ने लगता है कि तुमने जो उसे पैसे दिए हैं वो बहुत ज़्यादा हाई रेट पे दिए हैं, तुमसे सस्ते लोग देते हैं, हमें पैसे तुमसे नहीं लेने चाहिए थे। इस तरह से लड़ने लगता है। तो Shylock कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारे लिए रेट्स कम कर दूंगा, लेकिन फिर भी Antonio मानने के लिए रेडी नहीं होता है। तो इस पर Shylock कहता है कि ठीक है, मैं बसेनियो को ये पूरा अमाउंट, ये थ्री थाउजेंड डुकेट्स जो हैं वो बिना किसी इंटरेस्ट के दे दूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है, और वो शर्त ये है कि अगर टाइम ख़त्म होने तक तुमने मुझे मेरे पैसे वापस नहीं दिए तो मैं तुम्हारी बॉडी से वन पाउंड मीट निकाल लूँगा।
थोड़ा शॉकिंग लगता है फ्रेंड्स ये सुनने में, लेकिन यही Shylock ने कहा। Shylock ने Antonio को कहा कि अगर तुम मेरे पैसे नहीं दोगे तो जब डेट पूरी हो जाएगी तो मैं तुम्हारे शरीर से वन पाउंड फ्लैश निकाल लूँगा। अब ये सुनकर बसैनियो कहता है कि नहीं नहीं, हमें इस तरह का कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं करना है। लेकिन Antonio मान जाता है, बोलता है कि ठीक है, तब तक तो मेरे जहाज़ लौट ही आएंगे, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा, और जब हमें फ्री में इंटरेस्ट के बिना ही ये पैसे मिल रहे हैं तो हम ये पैसे क्यों नहीं लेंगे। फ्रेंड्स, Shylock के इस तरह के शर्त का भी एक रीज़न है, और वो रीज़न ये है कि Shylock की एक अकेली बेटी थी जिसका नाम था जेसिका, और ये जेसिका एक लोरेंजो नाम के आदमी के साथ भाग गई और उसने उससे शादी कर ली। अब ये लोरेंजो चूँकि क्रिश्चियन था तो जेसिका ने भी क्रिश्चियन धर्म अपना लिया और वो भी क्रिश्चियन बन गई। लेकिन शादी करने के लिए भागने से पहले जेसिका अपने साथ Shylock का पैसा भी लेके चली गई और उस दिन से Shylock के मन में क्रिश्चियंस के लिए कुछ ज़्यादा ही नफरत हो गई है। तो Shylock ने Antonio में उन्हीं क्रिश्चियन लोगों को देखा और उसे लगता है कि अगर वो Antonio को पनिश करेगा, उसके बॉडी से वन पाउंड फ्लैश लेगा, तो वो अपनी बेटी का बदला और क्रिश्चियन से, पूरी जो क्रिश्चियन रेस है, जो क्रिश्चियन धर्म है, उनसे बदला ले सकेगा। तो वो एक अलग ही रिलीजियस लेवल पर इस पूरे मसले को देख रहा है। बसेनो इस पूरे कॉन्ट्रैक्ट के लिए रेडी तो नहीं होता है, लेकिन Antonio के कहने पर बसैनियो उनसे पैसे ले लेता है और जा कर के पोर्शिया से शादी करने को तैयार हो जाता है। अब फ्रेंड्स, दूसरी तरफ ये जो पोर्शिया है, इससे शादी करने के लिए सूटर्स की लाइन लगी हुई है और इसे समझ नहीं आ रहा कि इसे किससे शादी करनी चाहिए और कैसे वो उससे शादी करेगी, उसकी फैमिली किसे पसंद करेगी, बहुत कुछ है। अब इस पोर्शिया के फादर ने मरने से पहले एक विल लिखी थी और उसमें लिखा था कि तीन कैस्केट्स हैं, तीन डिब्बियां हैं, जिसमें से एक गोल्ड की है, दूसरी सिल्वर की है और तीसरी लीड की है। तुम अपने हर सूटर को इन तीनों डिब्बियों में से एक डिब्बी चूज़ करने को कहना, उससे कहना कि वो कोई एक डिब्बी को सेलेक्ट करे और अगर वो सही कैस्केट को, सही डिब्बी को सेलेक्ट करता है तो तुम उससे शादी कर लेना। अब फ्रेंड्स, पहला सूटर जो है वो है प्रिंस ऑफ मोरक्को। पोर्शिया उसके सामने वो तीनों कैस्केट्स रख देती है और उसे एक कैस्केट चूज़ करने को कहती है। Prince of Morocco gold casket को चूज़ करता है, लेकिन पोर्शिया कहती है कि नहीं, ये सही कैस्केट नहीं है। उसके बाद बारी आती है प्रिंस ऑफ एरगॉन की, जो कि सिल्वर कैस्केट को चूज़ करता है, जो सिल्वर की डिब्बी है उसे चूज़ करता है। लेकिन पोर्शिया कहती है कि नहीं, ये भी सही डिब्बी नहीं है और उसे भी मना कर देती है।
नेक्स्ट सूटर है बसेनियो और पोर्शिया चाहती है कि बसेनियो सही डिब्बी चूज़ करे और उसकी उससे शादी हो जाए, लेकिन कहीं ना कहीं उसके मन में डर भी है कि क्या बसेनियो सही डिब्बी चूज़ करेगा या नहीं। मगर बसैनियो जो है वो लीड की डिब्बी को चूज़ करता है, जिसे बाकी कोई भी सूटर चूज़ नहीं करना चाहता था, क्योंकि उन्हें वो बहुत ही पुरानी और भद्दी लगती थी। लेकिन बसैनियो उसे चूज़ करता है ये बताते हुए कि आउटर ब्यूटी ही सब कुछ नहीं होती है, और उसे चूज़ करते ही वो पोर्शिया का हाथ भी शादी के लिए जीत जाता है और उसकी और पोर्शिया की शादी करा दी जाती है। अब फ्रेंड्स, उधर Antonio जो था उसके लिए नई प्रॉब्लम्स खड़ी हो गई हैं। उसे न्यूज़ मिलती है कि उसके जो शिप थे वो समुद्र में कहीं रास्ता भटक गए हैं और उसे नहीं पता कि उसके शिप्स कहाँ हैं। अब चूंकि उसे पैसे देने हैं Shylock को और डेट क्लोज आती जा रही है, तो उसके पास Shylock को देने के लिए पैसे नहीं हैं और इसलिए वो अब एक नई प्रॉब्लम में फंसता जा रहा है। Shylock को जैसे ही इस बात का पता चलता है तो वो Antonio को कोर्ट में ड्यूक के सामने पेश करता है। उधर बसैनियो जो कि अपने हनीमून पे था पोर्शिया के साथ, उसे एक लेटर मिलता है Antonio से ये कहता हुआ कि Antonio Shylock का लोन नहीं पे कर सकता है और इसलिए अब उसे सज़ा से गुजरना होगा। और जो डिसाइड हुआ था कि वो अपना एक पाउंड फ्लेश Shylock को देगा तो उसे ऐसा भी करना पड़ेगा। जैसे ही बसैनियो को इस बात का पता चलता है तो वो अपनी वाइफ पोर्शिया के पास जाता है और उससे कहता है कि मुझे पैसे चाहिए ताकि मैं अपने दोस्त Antonio की लाइफ को बचा सकूं। फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले ही बताया था कि पोर्शिया एक बहुत ही रिच लेडी है, तो वो तुरंत ही अपने हस्बैंड को कुछ पैसे निकाल करके दे देती है। फ्रेंड्स, अब इस प्ले का जो लास्ट सीन है वो एक कोर्ट का सीन है। बसैनियो कोर्ट पहुंचता है और Shylock से कहता है कि मैंने तुमसे थ्री थाउजेंड डुकेट्स लिए थे, मैं जानता हूँ मेरा फ्रेंड तुम्हें वो पैसे नहीं दे सका, तो इसलिए मैं तुम्हें इस थ्री थाउजेंड डुकेट्स के बदले डबल अमाउंट देता हूँ, यानी मैं तुम्हें सिक्स थाउजेंड डुकेट्स देता हूँ, तुम मेरे फ्रेंड का पीछा छोड़ दो। लेकिन Shylock बोलता है कि नहीं, पैसे देने का जो समय था वो बीत चुका है, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे तो अब Antonio का एक पाउंड फ्लेश ही चाहिए। उधर जो ड्यूक था जिसे सारा डिसीजन लेना था, वो चाहता था कि वो Antonio को सेव कर ले, लेकिन चूंकि उस कॉन्ट्रैक्ट में साफ-साफ लिखा था कि अगर Antonio पैसा नहीं दे सका तो Shylock उससे, उसके बॉडी से वन पाउंड फ्लेश निकाल सकता है, इसलिए उसके पास भी कोई चारा नहीं बचा था।
उधर Shylock भी अपनी बात पर अड़ा हुआ था और किसी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था। तभी वहाँ पर एक एडवोकेट या यूँ कहे तो एक डॉक्टर ऑफ लॉ आता है, जो कि ड्यूक से परमिशन मांगता है कि वो Antonio की तरफ से ये केस लड़ना चाहता है। फ्रेंड्स, इस लॉयर का नाम है बैल्थजार, लेकिन ये बैल्थजार और कोई नहीं पोर्शिया है। जी हाँ, बसैनियो की वाइफ पोर्शिया। वो अदालत के सामने आती है, कोर्ट में आती है और Shylock से आकर कहती है कि तुम्हें Antonio को मर्सी दिखानी चाहिए, तुम्हें अपने अमाउंट का डबल पैसा मिल रहा है तो तुम वो पैसे रख लो। तुम्हें भी पता है कि अगर Antonio के बॉडी से वन पाउंड फ्लेश निकाला जाएगा तो उसकी जान चली जाएगी, वो ज़िंदा नहीं बचेगा, उसकी मौत हो जाएगी। तो तुम एक काम करो, तो मर्सी दिखाओ, उस Antonio को मर्सी दिखाओ। लेकिन Shylock अपने बात पर अड़ा रहता है कि नहीं, मुझे कोई मर्सी नहीं दिखानी और मुझे पैसे भी नहीं चाहिए, मुझे Antonio का वन पाउंड फ्लेश ही चाहिए। अब सब परेशान हो जाते हैं। तो इस पर पोर्शिया कहती है कि ठीक है, तुम्हें वन पाउंड फ्लेश मिलना चाहिए, कॉन्ट्रैक्ट में भी लिखा है, तो इस बात के लिए कोई तुम्हें मना नहीं कर सकता। और जो ड्यूक हैं वो भी फैसला सुनाते हैं कि ठीक है Shylock, तुम Antonio की बॉडी से वन पाउंड फ्लेश निकाल सकते हो। मगर पोर्शिया आगे आती है और कहती है कि याद रखना कि क्या ऑर्डर्स दिए गए हैं, तुम उसकी बॉडी से सिर्फ वन पाउंड फ्लेश निकाल सकते हो, उसके अलावा और कुछ भी नहीं निकलना चाहिए, यानी उसकी बॉडी से एक बूंद खून नहीं बहना चाहिए। तुम्हारी उस कॉन्ट्रैक्ट में सिर्फ फ्लेश का बात हुआ है, यानी तुम सिर्फ एक पाउंड फ्लेश निकाल सकते हो, ब्लड भी निकलेगा ऐसा कहीं नहीं लिखा है। तो तुम इस बात का ध्यान रखना कि उसकी बॉडी से एक बूंद खून भी ना बहे। और साथ ही इस बात का भी ध्यान रखना कि तुमने वन पाउंड फ्लेश कहा है, तो जो तुम फ्लेश निकालोगे उसके बॉडी से, ना वो एक पाउंड से ज़्यादा होना चाहिए और ना ही एक पाउंड से कम, बिल्कुल नापा हुआ वन पाउंड होना चाहिए। अब Shylock जो है वो बड़ा कंफ्यूज हो जाता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, अगर किसी की बॉडी से फ्लेश निकाला जाएगा तो खून तो बहेगा ही, वो खून को बहने से कैसे रोक सकता है, और साथ ही वो इतना श्योर कैसे होगा कि वन पाउंड फ्लेश कितना होता है, थोड़ा ऊपर नीचे होना तो पॉसिबल ही है। तो इस तरह से Shylock खुद अपने ही लिखे हुए कॉन्ट्रैक्ट में फंस जाता है।
अब Shylock बेचारा हार चुका है, लेकिन वो फिर भी हार मानता नहीं है और बसैनियो से कहता है कि ठीक है, मैं उससे फ्लैश नहीं लूँगा उसकी बॉडी से, लेकिन मुझे मेरे पैसे का ट्रिपल अमाउंट चाहिए। यानी मैंने तुम्हें थ्री थाउजेंड डुकेट्स दिए थे तो मुझे बदले में नाइन थाउजेंड डुकेट्स चाहिए। लेकिन पोर्शिया जो है वो फिर से सामने आती है और कहती है कि तुम्हें पता है कि तुमने अभी अभी क्या किया है, तुमने एक क्रिश्चियन को मारने की कोशिश की है। ये जो तुमने प्लान बनाया था Antonio की बॉडी से फ्लैश निकालने का, उससे क्या होता, उसकी जान चली जाती। तो तुमने एक अटेम्प्ट टू मर्डर किया है और तुम्हें पता है कि इसके लिए तुम्हें क्या सज़ा मिलनी चाहिए। साथ ही तुम एक ज्यू हो, यानी तुम यहाँ के परमानेंट सिटीज़न में नहीं आते हो, इसलिए अब जो ड्यूक हैं उनके पास पूरी ताकत है कि वो तुम्हारी आधी प्रॉपर्टी Antonio को दे देंगे और बची आधी प्रॉपर्टी सरकार तुम्हारी जब्त कर लेगी। और साथ ही इसके बाद तुम्हें एक डेथ सेंटेंस भी दिया जा सकता है, यानी तुम्हें जान से मारने की सज़ा, फांसी एक तरह से कहें तो वो भी दी जा सकती है। जो ड्यूक हैं वो पोर्शिया की बात से एग्री करते हैं और कहते हैं कि Shylock तुम्हारी आधी प्रॉपर्टी Antonio को दी जाती है और बची हुई आधी प्रॉपर्टी सरकार जब्त करती है, मगर तुम्हें डेथ सेंटेंस नहीं जी दिया जाता है, तुम ज़िंदा रह सकते हो। लेकिन Shylock इस पे कहता है कि मैं अपने प्रॉपर्टी के बिना अपनी बाकी की ज़िंदगी कैसे काटूंगा, मैं इस तरह भिखारियों की तरह अपनी बची हुई ज़िंदगी नहीं काट सकता हूँ। तो इस पर Antonio आगे आता है और कहता है कि माय लॉर्ड, ड्यूक से कहता है माय लॉर्ड आप एक काम कीजिए, आप इसकी आधी प्रॉपर्टी सरकार से जब्त करवा लीजिए, लेकिन इसकी बची हुई आधी प्रॉपर्टी इसके ही पास रहने दीजिए, मुझे इसकी प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, इसे इसकी प्रॉपर्टी रखने दीजिए और जब इसकी डेथ हो जाएगी तो इसकी जो बची हुई आधी प्रॉपर्टी है वो इसकी बेटी जेसिका को दे दी जाएगी। यही मैं चाहता हूँ, यही मेरी इच्छा है। और साथ ही मेरा एक कंडीशन है, ये फेवर मैं तुम्हें कर रहा हूँ Shylock, लेकिन मेरा एक कंडीशन है और वो ये है कि तुमने ये सब कुछ सिर्फ इसलिए किया क्योंकि तुम क्रिश्चियन से नफ़रत करते हो। तो मैं चाहता हूँ कि तुम अपना धर्म बदल लो, तुम एक ज्यू से क्रिश्चियन बन जाओ, यानी अपना ज्यूइश धर्म छोड़ दो और क्रिश्चियनिटी को अपना लो। Shylock ऐसा करना तो नहीं चाहता है, मगर उसके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता है और ड्यूक भी उसे कहता है कि अगर वो अपनी जान से हाथ नहीं धोना चाहता, डेथ सेंटेंस नहीं चाहता है, तो उसे Antonio की बात मान लेनी चाहिए।
Shylock उस बात के लिए रेडी हो जाता है और कोर्ट का सीन यहीं पर ख़त्म हो जाता है। अब बसैनियो जो है वो अपनी वाइफ पोर्शिया को पहचान नहीं पाता और उसे एक लॉयर समझकर उसके पास जाता है उसे thanks कहने के लिए और कहता है कि आपने मेरे दोस्त को मरने से बचा लिया, मैं आपको कैसे thank करूं, आपको बदले में क्या दूं? तो पोर्शिया उससे कहती है कि तुमने अपने हाथ पर जो रिंग पहनी है वो तुम मुझे दे दो। जैसे ही बसैनियो ये बात सुनता है वो चौंक जाता है, क्योंकि ये रिंग उसे पोर्शिया ने दी थी और साथ ही उससे कहा था कि इस रिंग को कभी मत खोलना और ख़ुद से कभी दूर मत करना। इसलिए बसैनियो वो रिंग पोर्शिया को देने के लिए मना कर देता है। लेकिन Antonio कहता है कि यार इसने मेरी जान बचाई है, मैं इसी की वजह से आज ज़िंदा हूँ, एक रिंग ही तो है, दे दो ना यार। तो इसलिए बसैनियो अपनी रिंग खोल कर पोर्शिया को दे देता है। अब जब बसैनियो घर लौटता है तो पोर्शिया उसके पास आती है और उसका हाथ देखकर पूछती है कि वो जो रिंग था तुम्हारे पास, जो मैंने तुम्हें दिया था, उसे तुम कहाँ खो आए? और एक तरह से कहें तो उससे झगड़ा करना शुरू कर देती है, जबकि वो रिंग खुद उसी के पास है, वो बस अपने हस्बैंड की टांग खींच रही है। बसैनियो बड़ा दुखी हो जाता है और उसे सब कुछ बताता है कि क्या क्या हुआ कोर्ट में और किस तरह उसे वो रिंग उस लॉयर को देनी पड़ी। अब पोर्शिया जो है वो हंसते हुए जवाब देती है कि तुमने उस रिंग को नहीं खोया है, बल्कि वो मेरे ही पास है। तुम आज जिस लॉयर से मिले वो लॉयर और कोई नहीं, मैं ही थी, वो रिंग मेरे ही पास है। और इतना कहकर वो रिंग निकालकर वापस से बसेनियो को पहना देती है। उधर Antonio को भी न्यूज़ मिलती है कि उसके तीनों जहाज़ जो कि समुद्र में रास्ता भटक गए थे वो वापस से रास्ते पर आ गए हैं और समुद्र के किनारे पहुंचने ही वाले हैं, यानी अब उसे अब उसके पैसे भी वापस मिल जाएंगे। और फ्रेंड्स, इस तरह से इस स्टोरी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। तो ये थी William Shakespeare की play The Merchant of Venice.